इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। शारीरिक गतिविधी से दो घंटे पहले देना पसंद करें। अलजी के लिए लक्षनों की शुरुआत के समय के आधार पर इसे सुभह या शाम को देना सबसे अच्छा है। यदि आपके बच्चे के पास दोनों हैं, तो इसे शाम को देना पसंद करें। यदि आपका बच्चा इस दवा को लेने के 30 मिनिट के भीतर उल्टी करता है, तो वही खुराक दो बारा दें, लेकिन अगर अगली खुराक का समय हो गया है तो इसे छोड़ दें। कुछ नियमित खुराक के बाद आपका बच्चा बहतर महसूस करना शुरू कर सकता है। हाला कि अधिक्तम लाब सुनिश्चित करने के लिए आपको अभी भी निर्धारित खुराक को पूरा करना होगा। इसके अलावा दवा को अचानक बंद करने से आपके बच्चे की स्थिती और खराब हो सकती है। यह दवा उल्टी, दस्थ, मतली, चक्कराना, शुश्क मूह, दाने और सिर्दर्द जैसे कुछ मामूली और अस्थाई दुश प्रभाव पैदा कर सकती है। आम तोर पर आपके बच्चे का शरीर दवा के अनुकूल हो जाने के बाद ये एपिसोड कम हो जाते हैं। हाला कि यदि ये प्रभाव आपके बच्चे को परेशान करते हैं या परेशान करते हैं तो बिना किसी देरी के अपने बच्चे के डॉक्टर से परामर्ष करें। अपने बच्चे के डॉक्टर को बताएं कि क्या आपका बच्चा पहले से ही कोई दवा ले रहा है। इसके अलावा अलजी, हिर्दे की समस्या, रक्त विकार, समवहनी विकार, जन्दोश, वायुमार्ग की रुकावट, फेफडे की विसंगती, त्वचा विकार, यकृत हानी और गुर्दे की खराबी के किसी भी पूर्व एपिसोड सहित अपने बच्चे का पूरा चिकित सा इतिहास बताएं, यह जानकारी खुराक में बदलाव और आपके बच्चे के समगर उपचार की योजना बनाने के लिए महत्वपूर्ण है, विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद